नमस्कार स्वागत है आपको बताने जा रही हैं कपूर के कुछ ऐसे उपाय जिन्हें करके आप जीवन बदल सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करे और ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों को प्राप्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट और यूट्यूब वीडियोस के लिंक दिये हुए हैं आप जाकर चेक कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो कपूर का इस्तमाल पूजा में किया जाता है कपूर जलाने से वातावर्ण में सुगंध फैल जाती है जिससे मन मस्तिष्क प्रसन हो जाता है कपूर को अंग्रेजी में क्यानफोर कहते हैं वास्तू और जोतिश शास्त्र में भी इसका बहुत महत्व बताया गया है सनातन धर्म में हवन का कार्य और आरती कपूर के बिना अधूरी मानी जाती है कपूर से नकारात्मक उर्जा समाप्थ होती है और सकारात्मक उर्जा का संचार होता है इसमें बंद किस्मत का ताला खोलने की ताकत भी होती है कपूर से घर का वास्तु दोश समाप्थ हो जाता है और आर्थिक स्थिती अच्छी हो जाती है कपूर से पितर दोश समाप्थ हो जाता है और यहां बहुत सारे उपायों में काम आता है चलो बात करते हैं कपूर के कुछ अद्धुद उपायों के बारे में नमबर एक धन आगमन कपूर का एक छोटा टुकडा ले उपायों में हमेशा भीमसेनी कपूर का ही उप्योग करे अब कपूर के टुकडे का चूरा बनाकर उसे पानी में डाले और उस कपूर वाले पानी को घर के मुख्य द्वार पर छिड़त दे और साथ ही अपने घर के हर कमरों के चारों कोनों में थोड़ा थोड़ा इसी जल को छिड़त दे इससे धन के आगमन के साथ साथ माता लक्ष भी कपूर का प्रयोग किया जाता है यदि आपके घर में कला अधिक रहता है कोई काम नहीं बनता आर्थिक तंगी बनी रहती है तो कपूर की दो टिकिया अपने घर के चारों कोनों में रख दे और जब यहां गलकर समाप्थ हो जाए तो इनके स्थान पर दो नई कपूर की तिकिया रख दे तथा इसी तरह तिकिया बदलते रहे तो उस थान और उस घर का वास्तु दोश समाप्थ हो जाएगा नमबर तीन अचानक धन प्राप्ति के लिए यह उपाय आप नवरात्री से प्रारम करे या किसी शुकल पक्ष के शुकरवार से भी शुरू कर सकते हैं आप सुबह सनान करके एक गुलाब के फूल में एक कपूर की टिकिया रखकर माता दुर्गा को अरपित करें और सारा दिन इस फूल को मंदिर में माता दुर्गा के सामने रखा रहने दे शाम को अब कपूर को तो आप जला दे और इस गुलाब के फूल को माता दुर्गा जी के चरणों में चड़ा दे यह अचूक उपाय हैं इस उपाय को आपको लगातार 43 दिन तक करना है इस उपाय को करने से अचानक धन मिलने के मार्क खुलते हैं और धन की कमी नहीं रहती नमबर 4 भाग्य चमकाने के लिए आपका कोई काम नहीं बनता आप हर तरफ से निराश हो तो भाग्य चमकाने के लिए नहाने के पानी में कुछ बूंदे कपूर के तेल की डाल दे अब रोज इसी कपूर के जल से स्नान करे आपका भाग्य चमकना शुरू हो जाएगा साथ ही अगर आप हर शनिवार कपूर के जल में चमेली के तेल की कुछ बूंदे भी डाल देते हैं तो इस जल से स्नान करने पर भाग्य के साथ साथ राहु केतू शनी पीड़ा से भी 5. पितर दोश से मुक्ती के लिए पितर दोश को दूर करने के लिए परियाप्थ है इससे दोनों दोश समाप्थ हो जाएंगे 6. घर में बरकत और कर्स मुक्ती के लिए आप रोज रात को सोने से पहले चांदी की कटोरी में दो तिकिया कपूर और दो लॉंग जला दे इस उपाय से घर में अन्न और धन की कोई कमी नहीं रहती आपका घर अन्न धन से भरा रहता है इस उपाय को आपको लगातार 43 दिन तक करना है इससे आपके घर में धन की कमी दूर होती है और आप आर्थिक उन्नती करते जाते हैं और कर्जे से मुक्त होने का मार्ग मिल जाता है तथा आप कर्ज मुक्त भी हो जाते है 7. अक्षय पुन्य की प्राप्ती सुभा पूजा के समय और शाम को पूजा के समय घर में कपूर को जरूर जलाए इससे अक्षय पुन्य की प्राप्ती होती है 8. पती पत्नी की कला दूर कर प्रेम बढ़ाने के लिए 9. रात को सोते समय पत्नी अपने पती के तकिये के नीचे सिंदूर की पुडिया रख दे और पती अपनी पत्नी के तकिये के नीचे दो कपूर की तिकिया रख दे सुबह सिंदूर की पुडिया को घर से बाहर ले जाकर कहीं फैंक दे और कपूर की टिकिया को वही कमरे में जला दे और अगर पती-पत्नी ऐसा नहीं कर सकते तो आप रात को सोते समय दो कपूर की टिकिया कमरे में रोज जला दे और दो टिकिया कमरे में किसी भी कोने में रख दे बस इतना ही कर लेंगे तो भी परियाप्थ होगा इससे पतिपत्नी के बीच का तनाव समाप्थ हो जाएगा और प्रेम बढ़ जाएगा नमबर नौ नौकरी व्यापार में अडचन नौकरी नहीं मिल पा रही है या व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा है तो आप बुद्धवार को कपूर और मिश्री का दान करें नमबर दस विवा में बाधा विवा नहीं हो पा रहा है विवा में बहुत अडचना रही है तो आप 36 लौंग और 6 कपूर की टिकिया लेकर उसमें थोड़ी हल्दी और थोड़े चावल मिलाकर इस मिश्रण से माता दुरगा के नवार मंत्र से हवन में आहुतिया दे इससे विवा जल्दी तै हो जाता है नमबर ग्यारा आकस्मिक दुरगटना से बचाव प्राकृतिक या अप्राकृतिक दुरगटनाओं से आप बचना चाते हैं या आपके साथ आए दिन कुछ ना कुछ हाथ से होते रहते हैं तो आप रात में सोने से पहले कपूर जलाकर हनुमान चालीसा का एक पाठ नियमित रूप से करे इससे दुरघटनाओं का होना रुख जाता है और बुरे सपनों से भी बचाव होता है। ये कुछ उपाए हैं जिन्हें आप करके अपने जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं और अपने जीवन को सुखी बना सकते हैं। राधे राधे